नमस्कार, आप देख रहे हैं VK News और मैं हूं आपके साथ वैष्णो सोनी। अंधविश्वास और काले जादू के घिनौने खेल में आकर एक मां ने वो कर दिया जिसे सुन आपकी भी रूह कांप जाएगी, क्योंकि मां शब्द का अर्थ ही वो ममता है जिसकी पूर्ति शायद ही दुनिया में कोई कर पाए। लेकिन यूपी के सुल्तानपुर में कलयुगी मां ने कुछ ऐसा कर दिया जिसकी ना तो कल्पना की जा सकती है और ना ही उस पर विश्वास। बता दें, हैरान कर देने वाला मामला यूपी के सुल्तानपुर के गोसाईगंज थाना क्षेत्र के धनौडी गांव का है, जहां एक मां का विभत्स रूप देखने को मिला। दरअसल यहां एक कलयुगी मां ने अपने 4 माह के बच्चे की तंत्र साधना के चक्कर में काली प्रतिमा के सामने फावड़े से काटकर बलि चढ़ा दी। हृदय विदारक इस घटना से गांव में अब सनसनी फैल गई है और गांव के हर कोने में इस घटना के चर्चे ही चर्चे हैं कि भला एक मां अपनी ही कोख से जन्मे किसी बच्चे को ऐसे कैसे मौत के घाट उतार सकती है। वहीं इस पूरे मामले पर पड़ोसियों और परिजनों का कहना है कि आरोपी युवती का नाम मंजू देवी है, जो 35 वर्ष की है। 4 महीने पहले मंजू ने एक बेटे को जन्म दिया। बच्चे के पैदा होने से मंजू का पति शिव कुमार और उसका पूरा परिवार काफी खुश था, लेकिन शिव कुमार को ये नहीं पता था कि एक दिन उसकी पत्नी ही उसके बच्चे की जान ले लेगी। वह अक्सर अपनी मनोकामना के लिए तांत्रिक के पास जाती थी और अजीबोगरीब हरकतें करती थी, लेकिन इस बार तो उसने खुद के बेटे को ही मौत के घाट उतार दिया, जिसकी कल्पना किसी ने भी नहीं की थी। वहीं अब प्रश्न ये उठता है कि आखिर ये तांत्रिक कौन था जिसके पास मंजू अक्सर जाया करती थी। हालांकि इसकी किसी को भी खबर नहीं है। वहीं पुलिस इस मामले की जांच में भी जुटी हुई है और मंजू से भी पूछताछ फिलहाल जारी है। इस खबर में इतना ही। तमाम इस तरह की खबरों के लिए देखते रहें वीके।